Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 9th के बीहाइव बुक से Lake Isle of Innisfree poem देखेंगे, जो कि विलियम बटलर ईस्ट द्वारा लिखा गया है। पोएम का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करने से पहले आइए हम सभी पोएट के बारे में जान लेते हैं। इस पोएम के पोएट हैं विलियम बटलर ईस्ट, जिनका जन्म 13 जून 1865 में और मृत्यु 28 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस में हो गया। विलियम बटलर ईस्ट एक आयरिश पोएट थे और 20वीं शताब्दी के लिटरेचर में एक बहुत बेहतरीन फिगर के रूप में माने जाते थे। दिसंबर 1923 में लिटरेचर के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया। इनकी जो कविताएं होती हैं बहुत इंस्पायरिंग होती हैं और इतनी आर्टिस्टिक होती हैं जो कि एक अलग एक्सप्रेशन देता है, जिसके वजह से जो पूरा राष्ट्र होता है उसके अंदर जज्बा आ जाता है। विलियम बटलर ईस्ट ट्वेंटियथ सेंचुरी के बहुत माने जाने English पोएट्स में से एक हुआ करते थे। ये सिंबॉलिक पोएट हैं क्योंकि इनके पोएट्री में हमेशा इमेजिनरी और सिंबॉलिक चीजों को हम देखते हैं और ये अपने कविता लिखने के करियर में हमेशा इन्होंने यूज किया। विलियम बटलर ईस्ट ऐसा वर्ड का चुनाव करते थे जिसके वजह से उनकी जो पोएट्रीज हुआ करती थी वाकई में काबिल तारीफ हुआ करती थी। क्योंकि 28 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस में इनकी मृत्यु फ्रांस के एक होटल में हो गई। नेक्स्ट है आपका central idea of the poem. क्योंकि ये जो पोएम है वो जिंदगी के अंदर शांति और सुकून को रिफ्लेक्ट करता है। इनफैक्ट एक कॉटेज में रहना एकदम अलग बात होती है अगर हम फास्ट और हेक्टिक लाइफ में जी रहे होते हैं और वहां से उठ के ऐसे एरिया में चले जाते हैं जहाँ पे एकदम सन्नाटा होता है। वहां पे हम नेचर को भी इंजॉय करते हैं और हमें मानसिक रूप से बहुत शांति मिलता है। लेकिन अगर हम सिटी में रह के ऐसा शांतिप्रद माहौल खोजें तो ये मिलना मुश्किल है, क्योंकि अगर ऐसा शांतिप्रद माहौल चाहिए तो हमें एक सोलिटरी प्लेस फाइंड करना चाहिए और वहां पे जाके हमें रहना चाहिए। क्योंकि इस पोएम में जो पोएट हैं वो कहते हैं कि वो इनिस्फ्री में जाना चाहते हैं, जो कि एक आइलैंड है आयरलैंड में, और वहां पे जाके वो छोटा सा एक सिंपल सा हट बनाएंगे और वहां नॉट ए बीन का रोज बनाएंगे और हनी बी हाइव भी वहां पे रखेंगे। वो वहां पे अकेले रहना चाहते हैं क्योंकि वो वहां के नेचर में सुकून प्राप्त करते हैं। उनका एक ही आकांक्षा है कि वो उस इलाके में रह के उस इलाके का जो नेचर है उसको वो एंजॉय करेंगे। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं इस पोएम का समरी। इस पोएम में आई पोएट विलियम बटलर ईस्ट को रेफर करता है, जो कहते हैं कि वो इनिस्फ्री जाना चाहते हैं और वहां पे जाने के बाद एक स्मॉल रूम बनाएंगे अपने लिए जो कि मिट्टी से और घास फूस से बना होगा। वो कहते हैं कि जो घास फूस रहेगा उससे और मिट्टी से मैं उस केबिन का फेंस बनाऊंगा, और कहते हैं कि अगर वहां पे मैं रहता हूँ तो वहां पे मुझे खाने के लिए कुछ चाहिए, इसलिए वो बीन्स उगाएंगे अपने केबिन के पास और उसके साथ-साथ वहां पे बी हाइव भी रखेंगे जहां से उनको फ्रेश हनी मिल जाएगा। वो कहते हैं कि जिस जगह पे वो अपना केबिन बनाएंगे वो जगह बहुत बेहतरीन है, एक ओपन स्पेस है, क्योंकि वहां पे जो मधुमक्खियां हैं उनकी बजिंग साउंड सुनाई देती हैं। वो कहते हैं कि वहां पे शांति से पीसफुली रहना चाहते हैं। पोएट सेकंड स्टेंजा में बताते हैं अपने कि जब वो इनिस्फ्री जाएंगे तो वहां पे उनको शांति का अनुभव होगा। और जब ये बात बता रहे हैं तभी उनका मानना है कि उनको थोड़ी-थोड़ी सुकून, शांति प्राप्त हो रही है। उन्होंने इस पोएम में डिस्क्राइब किया है कि किस तरीके से वो वहां पे पीसफुल रहेंगे। वो कहते हैं कि जब, जब मॉर्निंग क्लाउडी होगा तो स्काई का विजिबिलिटी क्लियर नहीं होगा और तब ऐसा प्रतीत होगा कि वो सुबह किसी प्रकार का आवरण ओढ़ के अपने आप को कहीं छुपा लिया। और इस सीन को देख के वो बहुत ज्यादा पीसफुल फील करते हैं और ऐसा कहते हैं कि जब वहां पे जो झींगुर होंगे, क्रिकेट, उन लोग का साउंड जब हमारे कानों तक पहुंचेगा तो हमें बहुत सुकून मिलेगा, वो उसे एंजॉय करेंगे। वो कहते हैं कि जब मध्य रात्रि होगी और आकाश की तरफ वो देखेंगे तो उन्हें ट्विंकलिंग स्टार्स दिखाई देंगे और उन सब चीजों से वो नेचर से कनेक्टेड हो पाएंगे और उनको सुकून मिल पाएगा। वो कहते हैं कि जब दोपहर होगा तो जो सनलाइट है वो पर्पल ग्लो देता है, वो भी उनको बहुत सुकून पहुंचाएगा। वो कहते हैं कि जब शाम ढलेगी और जो लिनेट बर्ड्स आकाश में उड़ रहे होंगे उनको देख के वो बहुत ज्यादा सुकून में जीवन का एहसास प्राप्त करेंगे। पोएट बताते हैं कि अब वो रुकेंगे नहीं, वो इनिस्फ्री जाएंगे, क्योंकि वहां पे जब वो जाएंगे तो वो जाने के बाद जो झील में पानी है और पानी जब आके किनारे से टकराएगा तो जो उसमें का मधुर आवाज आएगा, वो मधुर आवाज वो सुनेंगे और सुन के उस मधुर आवाज में खो जाएंगे। वो कहते हैं कि जो झील का साउंड है वो उनको अपने तरफ अट्रैक्ट करता है और जब भी ग्रे कलर्ड पेवमेंट पे उस झील के बगल में खड़े होंगे तो वो जो साउंड झील के पानी का किनारे से टकराने का जो आवाज सुनाई देता है वो बस अपने कानों से नहीं सुनते, वो उनके हृदय तल में भी समा जाता है। और जब हृदय तल में ये नेचर का जो बनावट है और इसमें से जो आवाज निकल रहा है, ये सारी चीजें हमारे हृदय को, मन को भाने लगेगी तो वाकई में हमें बहुत सुकून, बहुत शांति मिलेगी। और यही बात पोएम, यही बात पोएट अपने इस पोएम के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। और यहाँ पे आपका ये पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.